हमारी बात चल रही थी hip Joint पर एंड hip Joint में भी हम आपसे बात कर रहे थे रिलेशंस ऑफ hip Joint के बारे में। एंड इसके जस्ट पहले वाले वीडियो में हमने आपको पूरा का पूरा रिलेशंस ऑफ hip Joint का पूरा का पूरा थ्योरेटिकल पोर्शन बताया था एंड पूरे के पूरे hip Joint के थ्योरेटिकल पोर्शन को चार पॉइंट के अंदर एक्सप्लेन किया था, या फिर बोल दीजिए रिलेशंस को हम चार पॉइंट के अंदर पढ़ते हैं। ओके, सबसे पहला anterior relation of hip joint, posterior, superior and inferior relation of hip joint. Okay, and मैंने पूरा का पूरा आपको बताया था कि इस पेज के अंदर मैंने जितनी भी जितना भी थ्योरेटिकल पोर्शन लिख रखा है ना, या फिर बोल दीजिए रिलेशंस ऑफ hip Joint का जितना भी मैंने थ्योरेटिकल पोर्शन लिख रखा है ना, तो इसकी एक भी लाइन लटने की नहीं है। सब कुछ समझने का है एंड समझाने के लिए मैंने आपको पूरा का पूरा बोन पर अप्लाइड करके बताया था कि एंटीरियर में ये मसल है तो ये एंटीरियर ही क्यों है, सुपीरियर relation में जो मसल्स है वो सुपीरियर ही क्यों है, पोस्टीरियर में है जो क्यों है एंड इंफीरियर में जो मसल है वो इंफीरियर ही क्यों है। ओके, मतलब बहुत ज़्यादा दम लगाई थी हमने रिलेशंस ऑफ hip Joint को समझाने में। एंड देखिए, अगर आपने भी उतनी ही दम लगाई हो जितनी हमने लगाई थी, तो आपके लिए अब जो ये वाली वीडियो है, ये वाली वीडियो बिल्कुल ही सिंपल होने वाली है। क्यों? क्योंकि इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे रिलेशंस ऑफ hip Joint के डायग्राम की। क्योंकि यार आपको पता ही होगा ना, जब भी आप anatomy का पेपर देने जाओ तो anatomy के पेपर में जितने भी क्वेश्चंस हैं तो उन सभी क्वेश्चंस के डायग्राम एंड क्लिनिकल्स ये दोनों लिखना मस्ट होता है, चाहे क्वेश्चन में पूछा गया हो या नहीं पूछा गया हो। क्योंकि यार बिना डायग्राम्स एंड बिना क्लिनिकल्स के anatomy का कोई भी क्वेश्चन पूरा हो ही नहीं सकता। ओके, तो वही आप ध्यान रखना, जब भी आप anatomy का पेपर देने जाओ तो डायग्राम्स एंड क्लिनिकल्स हर क्वेश्चन में ज़रूर बना, डायग्राम्स हर क्वेश्चन में ज़रूर बना के आना, क्लिनिकल्स में क्लिनिकल्स हर क्वेश्चन के ज़रूर लिख के आना, चाहे पूछे गए हो या नहीं पूछे गए हो। अगर आप ऐसा करोगे ना तो आपको औरों से बेटर नंबर मिलेंगे anatomy के पेपर में। ओके, एंड देखिए, मैंने एक सेपरेट वीडियो बना भी रखी है कि एग्ज़ाम में लिखने का करेक्ट वे क्या है, ताकि हम कम से कम कंटेंट लिखकर भी अच्छे नंबर गेन कर सके। तो उसकी पूरी की पूरी वीडियो आपको, मतलब वीडियो का लिंक आपको नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा कि what is the correct way, exam में लिखने का करेक्ट वे क्या है। ओके, आते हैं हमारे मेन पॉइंट पर, रिलेशंस ऑफ hip Joint के डायग्राम के बारे में। एंड देखिए, जो डायग्राम है ना वो मैंने आपको बता दिया है। अब आप बोलेंगे सर कब बता दिया आपने, तो बस थ्योरेटिकल पोर्शन की ही बात की है, अभी तो आपने रिलेशंस ऑफ hip Joint के डायग्राम की बात नहीं की है। हाँ, मानता हूँ कि मैंने बात नहीं की है, बट मैंने इनडायरेक्टली डायग्राम बता दिया है, क्योंकि यार अब मुझे डायग्राम में कुछ नहीं करना, जो भी है डायग्राम वाला ये सब ये है।
सब जो इस पेज में लिखा है ना वही डायग्राम है। वो कैसे, अब मैं क्या करूँगा, कुछ नहीं करूँगा। ये क्या है, दिस इज एसिटाबुलम. तो मैं एक, एक पेज पे क्या करूँगा, ऐसे हरे हरे कलर का गोला खींचूंगा एंड उस गोले को क्या बोल दूंगा, दिस इज एसिटाबुलम. एंड इस एसिटाबुलम के आगे की साइड मुझे क्या करनी है, दो मसल्स ड्रॉ करनी है। कौन सी, रेक्टस फिमोरिस एंड इलियोसोआस। ऊपर की साइड मुझे क्या करना है, ऊपर की साइड मुझे चार मसल्स ड्रॉ करनी है, चार गोले कर दूंगा जिसमें चार मसल्स हो गई। पीछे की साइड क्या करूँगा, ये छः गोले ड्रॉ कर दूंगा, one two three four five six. ये तो टेंडन है ना, ये मसल नहीं है। ओके, तो one two three four five six, पीछे की साइड छः गोले कर दूंगा एंड नीचे की साइड इन सभी मसल्स के लिए एक मसल के लिए एक गोला कर दूंगा। ओके, तो बस मुझे कुछ नहीं करना, गोले गोले करने हैं। बीच में सबसे बड़ा गोला दिस इज फॉर एसिटाबुलम, ऊपर की आगे की साइड दो गोले, ऊपर की साइड चार गोले, पीछे की साइड छः गोले, नीचे की साइड ये वाले सारे के सारे गोले, एंड हमारा डायग्राम फिनिश। तो मैंने देखिए बातों बातों में आपको पूरा डायग्राम बता दिया। एंड चलो कोई ना, अब हम आते हैं कि कैसे होता है। आपको यकीन नहीं हुआ होगा कि सर डायग्राम भी हो गया क्या, तो चलो दिखाते हैं आपको। तो ये है हमारा, this is the diagram of hip joint and hip joint relations. Okay, and as it is ऐसा ही डायग्राम हमने शोल्डर जॉइंट relation का बताया था आपको। मैंने बोला था ना कि hip joint and shoulder joint दोनों को एक साथ पढ़ना। देखिए shoulder joint and hip joint एक साथ पढ़ना, क्योंकि हमने इन दोनों को बड़ा ही कोरिलेट करके बताया है। ओके, तो ऐसा ही डायग्राम आपने शोल्डर जॉइंट पे बनाया होगा। आते हैं मेन पॉइंट पर। मैंने बोला आगे की साइड दो गोले, तो देखिए एंटीरियर साइड, देखिए मैं एक बार बता दूं, इस कलर के स्केच से जो भी हाईलाइट है वो सारे के सारे क्या है, ए मतलब एंटीरियर relation, पी मतलब पोस्टीरियर relation, एस मतलब सुपीरियर relation, आई मतलब इंफीरियर relation. ओके, तो इस वाले हाईलाइटर से सारे के सारे है एंटीरियर relation, इस वाले से क्या है सारे के सारे इंफीरियर relation, एंड इस वाले पिंक वाले से सारे के सारे क्या है सुपीरियर relation. ओके, हर कलर के एक कलर का स्केच पेन एक साइड के relation को शो कर रहा है। तो मैं इनको भी कर देता हूँ ऐसे, ओके, ताकि ये भी एंटीरियर हो जाए। ओके, तो आगे की साइड मैंने क्या बताया है, सबसे पहले बताया है इलियोसोआस मसल। तो देखिए this is iliopsoas muscle, this is anterior relation, and then दूसरा क्या बताया है, straight head of rectus femoris, straight head of rectus femoris. तो वही है, देखिए straight head of rectus femoris and reflected head of rectus femoris. देखिए मैंने रिफ्लेक्टेड हेड और स्ट्रेट हेड दोनों को काले कलर के, काले कलर के ऐसे क्यों कर रखा है, क्योंकि दोनों के दोनों क्या है, रेक्टस फिमोरिस के हेड है। हमने यहाँ बताया था ना आपको, देखिए रेक्टस फिमोरिस, क्वाड्रिसेप्स फिमोरिस, इसके चार हेड होते हैं। सबसे पहला है रेक्टस फिमोरिस, इसके भी दो हेड होते हैं, reflected head and straight head. Reflected head कहाँ होता है, ये होता है हमारे सुपीरियर relation में। देखिए reflected head of rectus femoris, this is superior relation of hip joint, and straight head of rectus femoris ये कहाँ होता है, हमारे एंटीरियर relation में। तो स्ट्रेट हेड एंटीरियर है एंड रिफ्लेक्टेड हेड ये पिंक कलर से लाइट कर रखा है, पिंक कलर से मतलब क्लिक कर रखा है, पिंक कलर से मैंने कलर कर, मतलब रिफ्लेक्टेड हेड को मैंने पिंक कलर से राइट कर रखा है, मतलब this is superior relation. Okay, समझ गए होंगे। And both are the head of rectus femoris. उसी के साथ साथ मैंने आपको एंटीरियर relation में एक और बात बताई थी कि एंटीरियर relation यानी कि फिमोरल ट्रायंगल के फ्लोर की मसल्स एंड फिमोरल ट्रायंगल का कंटेंट, मतलब hip Joint का एंटीरियर relation यानी कि सब का सब क्या है, फिमोरल ट्रायंगल है। तो इलियोसोआस दी, ये दोनों के दोनों मसल्स हमारे फ्लोर ऑफ फिमोरल ट्रायंगल बनाती हैं। एंड अब कंटेंट की बात कर लेते हैं फिमोरल ट्रायंगल के। तो फिमोरल ट्रायंगल के कंटेंट में क्या होता है, femoral nerve, femoral artery and femoral vein. तो सबसे ऊपर वाली नर्व है, देन लाल लाल वाली आर्टरी है एंड लाल के जस्ट नीचे क्या है, वेन। तो ऑफ कोर्स ये दो मसल्स एंड ये तीन चीज़ें हो गई हमारे anterior relation of hip joint. And ये सारे की सारे मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बता दिया था सारा का सारा, nerve, artery, vein, iliopsoas and rectus femoris. Okay, अब आते हैं सुपीरियर relation. सुपीरियर में बताई थी चार चीज़ें, वो चार ही यहाँ पर लिख रखी हैं। सबसे पहली क्या है, पिंक वाली यानी कि superior relation, reflected head of rectus femoris, then gluteus, gluteus maximus, gluteus medius, gluteus minimus. Medius यानी कि बीच में है, एम ई डी यानी कि मीडियस यानी बीच में है, मैक्सिमस और मिनिमस के बीच में है। ओके, तो ये हो गया। तो देखिए सबसे नीचे क्या है, this is reflected head of rectus femoris. इसके बाद ये वाली क्या है, दिस इज ग्लूटियस मिनिमस। ये वाली क्या है, ग्लूटियस मीडियस। एंड ये सबसे बड़ी वाली क्या है, दिस इज ग्लूटियस मैक्सिमस। मतलब मैंने मैक्सिमस, मीडियस, मिनिमस इन तीनों को काले काले कलर से ऐसा करके ग्लूटियस मैंने कॉमन लिख दिया। कॉमन लिख दिया मतलब इन तीनों को लिए मुझे अलग अलग नहीं लिखना पड़ेगा। ओके, ये हो गया। एंड देखिए इसी के इसी डायग्राम से आपको ये वाली चीज़ कवर हो रही है। यहाँ पर लिखा है रेक्टस फिमोरिस का रिफ्लेक्टेड हेड, इसे ये तीनों मसल कवर करती है, मतलब this is reflected head of rectus femoris. इसके ऊपर ग्लूटियस मैक्सिमस भी होगी, मीडियस भी होगी, मिनिमस भी होगी। एंड ये बात यहाँ पर पूरी क्लियर हो रही है। देखिए this is the reflected head of rectus femoris सबसे नीचे है एंड इसके ऊपर मिनिमस है, इसके ऊपर मीडियस है, इसके ऊपर मैक्सिमस है। ओके, तो ये वाली लाइन कवर्ड बाय वाली लाइन यहाँ से क्लियर हो गई। ओके, आई होप आप समझ गए होंगे। एंड देखिए मैंने ग्लूटियस मैक्सिमस के लिए एक और बात बताई थी कि दिस इज़ बहुत बड़ी मसल, बहुत ही बड़ी मसल होती है एंड इसे हम सुपीरियर relation में भी पढ़ते हैं ग्लूटियस मैक्सिमस को, एंड इसे हम पोस्टीरियर relation में भी पढ़ते हैं। तो देखिए वही ग्लूटियस मैक्सिमस ये पिंक कलर से भी लाइट कर रखी है मैंने एंड इसे मैंने रेड कलर से भी कवर कर रखा है। रेड यानी कि पोस्टीरियर relation, पिंक यानी कि सुपीरियर relation. तो ये ऊपर भी है और पीछे भी है। ओके, एंड बीच में हरा हरा क्या है, मैंने बोला था ना यार कि हरे हरे के आगे दो मसल, हरे हरे के ऊपर चार मसल, हरे हरे के पीछे छः मसल।
पोस्टीरियर relation में छः मसल्स ही तो हैं, तो हरा हरा यानी कि एसिटाबुलम। ओके, एंड यहाँ पर छह मसल्स मैंने सीक्वेंस से ड्रॉ कर रखी है। इसी सीक्वेंस से मैंने बोला था ना अप टू डाउन, इसको सीक्वेंस से याद रखना। एंड जब आप सेपरेट ग्लूटियल रीजन पढ़ेंगे तो वहाँ पर भी आप ये वाला सीक्वेंस पढ़ेंगे। एंड देखिए सबसे ऊपर क्या थी, दिस इज ग्लूटियस मैक्सिमस। यहाँ देखिए ग्लूटियस मैक्सिमस, तो यहाँ पर देखिए सबसे ऊपर ग्लूटियस मैक्सिमस है। देन ये क्या है, this is piriformis, yes piriformis. And piriformis के जस्ट नीचे क्या थी, शियाटिक नर्व। देखिए काली काली लाइन खींच रखी है मैंने, this is sciatic nerve. Okay, and sciatic nerve के जस्ट नीचे क्या है हमारी तीन मसल्स। तीन मसल्स कौन सी, ऑब्टुरेटर इंटरनस प्लस टू गेमिली। तो देखिए शियाटिक नर्व काली काली लाइन के नीचे obturator internus plus two gemelli है। और देखिए मैंने इन तीनों मसल्स को ऐसे एक साथ ड्रॉ कर रखा है, इसको मैंने थोड़ा जूम कर दिया। इस जूम में जो सबसे बीच वाली है ना, ये क्या है, this is obturator I N T यानी कि ऑब्टुरेटर इंटरनस मसल। एंड इस इंटरनस मसल के ऊपर वाली क्या होगी, गेमिली सुपीरियर। इसके जस्ट नीचे वाली क्या होगी, गेमिली इंफीरियर। तो हो गया ना ऑब्टुरेटर इंटरनस प्लस दो गेमिली, हरी वाली प्लस दो ऑरेंज वाली, तो वही हो गया obturator internus plus two gemelli. इसके जस्ट ऊपर क्या होती है, शियाटिक नर्व। पिरिफॉर्मिस के जस्ट नीचे क्या होती है, शियाटिक नर्व। ओके, मतलब शियाटिक नर्व इन दोनों के बीच प्रेजेंट होती है। देन सबसे लास्ट में क्या था हमारा, क्वाड्रेटस फेमोरिस। तो देखिए सबसे लास्ट में है क्वाड्रेटस फेमोरिस। ओके, ये हो गया। तो these are one two three four five and gluteus maximus number six, ये छह मसल हो गई हमारे posterior relation of hip joint में। एंड देखिए मैंने यहाँ पे एक लाइन लिखी थी, tendon of obturator externus, this is the posterior relation. And मैंने बताया था कि यहाँ पर टेंडन क्यों है, यहाँ पर टेंडन क्यों नहीं है। जैसा ग्लूटियस मैक्सिमस दो जगह था ना, so posterior and superior relation में, यहाँ भी ग्लूटियस मैक्सिमस है, यहाँ भी ग्लूटियस मैक्सिमस है। वैसा ही मैंने बताया था कि ऑब्टुरेटर एक्सटर्नस भी दो जगह होता है, this is posterior relation, this is inferior relation. और मैंने बताया था कि पीछे की साइड टेंडन क्यों होता है, मैंने टेंडन क्यों बोला, एंड नीचे के साइड टेंडन क्यों नहीं होता। यहाँ पर मैंने मसल क्यों नहीं, यहाँ पर मैंने मसल क्यों बोला, ये मैंने ये मैंने बात की थी। अगर आपने इसकी प्री, प्रीवियस वीडियो देखी हो जब मैंने ये पूरा चार्ट एक्सप्लेन किया था, यहाँ पर टेंडन नहीं होता, यहाँ पर ग्लूटियस मैक्सिमस मसल होती है, जबकि यहाँ पर यहाँ पर मसल नहीं होती relation में, यहाँ पर सॉरी गलती हो गया, यहाँ पर relation में टेंडन होता है ऑब्टुरेटर इंटरनस का, सॉरी ऑब्टुरेटर एक्सटर्नस का, यहाँ पर मसल नहीं होती है, जबकि इंफीरियर relation में ऑब्टुरेटर एक्सटर्नस का टेंडन नहीं होता है, यहाँ पर मसल होती है। ओके, एंड मैंने डायग्राम में यहाँ पर मसल ड्रॉ कर रखी है ऑब्टुरेटर एक्सटर्नस एम यानी मसल, तो ऑफकोर्स मैंने मसल ड्रॉ कर रखी है, यानी कि मैंने यहाँ पर इस डायग्राम में बात की है इंफीरियर relation की। मैंने यहाँ पर टेंडन ड्रॉ ही नहीं किया है। अगर टेंडन ड्रॉ ही नहीं किया है इसीलिए मैंने लाल वाला यहीं खाना ख़त्म कर दिया। मैंने लाल वाले से इस, इसको क्यों नहीं किया कवर, क्योंकि ये मसल है, अगर मैं लाल वाले को, लाल वाले से मसल को कवर कर दूँ तो लफड़ा हो गया ना। लाल वाला यानी कि posterior relation, and posterior relation में ऑब्टुरेटर एक्सटर्नस मसल नहीं होती है, ऑब्टुरेटर एक्सटर्नस मसल का टेंडन होता है। और ये मैंने प्रीवियस वीडियो में रिलेशंस ऑफ hip Joint पे एक्सप्लेन कर दिया था। मैंने बोला था ना टेंडन यानी कि जो मसल को बोन से जोड़ता है, एंड जैसे ही ये मसल पीछे की साइड आती है तो ऑफ कोर्स बोन के पास आ जाती है ये मसल, तो ऑफ कोर्स पीछे के साइड टेंडन होता है, नीचे की साइड मसल होती है। ओके, ये हो गया। तो हमने इसकी पूरी बात कर ली ऑब्टुरेटर एक्सटर्नस की। एंड then inferior relation में मैंने एक और मसल यहाँ पर ड्रॉ कर रखी है जिसका नाम है पेक्टिनियस। मतलब ओवरऑल मैंने हरा हरा यानी कि दिस इज इंफीरियर relation, और यहाँ पर ओनली दो ही मसल ड्रॉ कर रखी है, ऑब्टुरेटर एक्सटर्नस एंड पेक्टिनियस। अब आप बोलेंगे सर आपने बची हुई मसल्स ड्रॉ क्यों नहीं की, क्योंकि ओके, आप पूछेंगे क्यों नहीं की बची हुई मसल्स ड्रॉ, तो देखिए उसका लिए मेरे पास आंसर होगा कि मुझे थोड़ा डायग्राम को अच्छा समझाना था, डायग्राम में थोड़ा कचरा ना हो, गिचर पिचर ना हो, इसलिए मैंने यहाँ पर दो ही मसल्स ड्रॉ की है। आपको दिमाग में ये नहीं रखना, आपको दिमाग में रखना है कि हमारे थाई की medial compartment and posterior compartment की सारी की सारी मसल्स होती है inferior relation of hip joint में। ओके, एंड डायग्राम में बस ये दो ही ड्रॉ करना ताकि डायग्राम थोड़ा अच्छा दिखे, एग्जामिनर को थोड़ा समझ में आए कि क्या लिख रखा है बच्चे ने। ओके, तो आई होप आप मेरी सारी की सारी बात समझ गए होंगे। इस डायग्राम में मैंने आगे की साइड दो मसल्स, ऊपर की साइड चार मसल्स, ऊपर वाले relation में चार मसल्स, पीछे वाले relation में छः मसल एंड नीचे वाले relation में दो मसल्स को ड्रॉ किया है। ओके, एंड अब आपको लग भी गया होगा कि हाँ यार डायग्राम ऑफ मतलब जो hip Joint के relation का डायग्राम है उसमें कुछ भी नहीं है। अगर मुझे, अगर मुझे, अगर मैंने ये सारा का सारा एकदम ढंग से समझकर, ढंग से समझकर एकदम बोन से एक समझ रखा है ना, मतलब मैंने अगर ये सारा का सारा एकदम ढंग से, ढंग से समझ रखा है, एकदम ढंग से मैंने इसको पूरे का पूरे को बोन पर अप्लाई कर रखा है, तो hip Joint के relation का डायग्राम कोई बड़ी चीज़ नहीं है। दिस इज चुटकी का काम, बहुत ही छोटा है, कुछ नहीं करना, आगे दो, ऊपर चार, पीछे छः, नीचे दो, और डायग्राम फिनिश। ओके, एंड अब हम नेक्स्ट वीडियो में आपसे बात करेंगे blood supply, nerve supply and movement of hip joint के बारे में।